Hello friends, welcome to sahosoft solutions. और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा Angular 17 का full tutorial सीरीज। दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने डेवलपमेंट इन्वायरमेंट रेडी करना सीखा कि क्या क्या इंस्टॉल करना होगा, कैसे इंस्टॉल करना होगा, कहाँ से डाउनलोड करना होगा, सब कुछ हमने देखा। अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर विजिट करिए इससे पिछले वीडियो को, क्योंकि वहाँ से ही आपका डेवलपमेंट स्टार्ट होने वाला है। पिछले वीडियो में हमने ये देखा कि Angular 17 में काम करने के लिए हमें Node.js install करना होता है। तो Node.js का क्या रोल होता है Angular 17 में? Node.js भी एक प्लेटफॉर्म है, फ्रेमवर्क है जहां से एप्लीकेशन डेवलप किए जाते हैं। तो उसका ज़रूरत क्या है Angular 17 में? ये इंटरव्यू का बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। लोग पूछते हैं कि why need Node.js in Angular 17 या Angular 16। तो इसके लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो को अच्छे से देखिए, समझिए कि आखिर क्या ज़रूरत है Angular 17 में काम करने के लिए Node.js का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को। और सबसे पहले मैं आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ, ताकि सबको देखने को मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि why does Angular 17 need Node.js। तो उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि Node.js है क्या। देखिए, इसकी ज़रूरत क्यों है Angular 17 में, वो जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि ये क्या है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो देखिए, Node.js is an open source cross platform run time environment for developing server side and networking application. कहने का मतलब ये है कि Node.js एक ओपन सोर्स है, विदाउट लाइसेंस आप काम कर सकते हैं। Cross platform run time environment है जहां पर सर्वर साइड और नेटवर्किंग एप्लीकेशन आप डेवलप कर सकते हैं। मतलब ये फ्री है, ओपन सोर्स है, सर्वर साइड एनवायरनमेंट है जहां से एप्लीकेशन डेवलप किए जाते हैं। ठीक है, ये वेरियस प्लेटफॉर्म पर काम करता है, विंडोज हो चाहे लिनक्स हो चाहे यूनिक्स हो चाहे मैक हो, सब पर काम करता है। ये जावास्क्रिप्ट का Node.js JavaScript on the server. तो ये सारी चीज़ें Node.js के बारे में जानने के बाद और भी हमें पत, आ, सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से एप्लीकेशन डेवलप किए जाते हैं, तो एंगुलर में क्या जरूरत है इसकी, इसीलिए लोग पूछते हैं। और भी थोड़ा सा जानते हैं इसके बारे में कि Node.js को यूज करके हम input output bound application develop कर सकते हैं, डेटा स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं, JSON API based application develop कर सकते हैं। यहाँ तक कि एंगुलर की तरह, just like Angular, you can develop single page application as well in Node.js। तो then why does Angular 17 Node.js, फिर जरूरत क्या है इसकी? तो इसका आंसर ये है। अब समझिए कि इसका आंसर क्या है। देखिए, इसका आंसर ये है कि Node.js ही हमारे वेब सर्वर को एक्टिवेट करता है, साइन अप करता है लोकली हमारे सिस्टम पर। आप देखते हैं कि जैसे हम अपने एप्लीकेशन को रन करते हैं तो हमारा एप्लीकेशन ब्राउजर पर जाकर ओपन हो जाता है, दिख जाता, दिखने लगता है। ये Node.js का काम है।
ठीक है, आप जैसे ही सेव करते हैं विदाउट रिफ्रेश द पेज आपका आउटपुट वहाँ पर दिखने लगता है। दूसरा चीज़ कि Node.js इंस्टॉल करने के बाद आपके लैपटॉप में npm इंस्टॉल होता है, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म होता है नोड पैकेज मैनेजर। ठीक है, पहला तो आपको पता चल जाएगा कि हमारे वेब सर्वर को होस्ट करता है लोकली। दूसरा रीजन कि हमारे एप्लीकेशन में, प्रोजेक्ट में npm का बहुत बड़ा रोल है, नोड पैकेज मैनेजर का बहुत बड़ा रोल है। रोल ये है कि जैसे ही आप कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो आपने नोटिस किया होगा, जैसे मैं प्रोजेक्ट क्रिएट करना आप लोग को सिखाऊंगा आगे, तो प्रोजेक्ट क्रिएट करते टाइम वहाँ पर देखते हैं कि npm इंस्टॉलिंग पैकेज जैसा लिखा हुआ आता है। जब प्रोजेक्ट हम क्रिएट करते हैं तो हमारे प्रोजेक्ट में बहुत सारे पैकेजेज इंस्टॉल हो जाते हैं by default for developing your project, जो प्रोजेक्ट को डेवलप करने में हेल्प करते हैं। तो बहुत सारे पैकेज बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल होते हैं और वो कौन इंस्टॉल करता है? npm। तो npm का बहुत बड़ा रोल हो गया। npm ही आपके प्रोजेक्ट में नोड मॉड्यूल के फोल्डर को मैनेज करता है, उसको क्रिएट करता है। आपके प्रोजेक्ट में पैकेज डॉट जेसन फाइल और पैकेज लॉक डॉट जेसन फाइल इसे ही मेंटेन करता है, यही क्रिएट करता है। तो इसको प्रॉपर तरीके से काम करने के लिए आपके लैपटॉप में Node.js की जरूरत होती है। जब Node.js होता है तभी npm प्रॉपर मैनर में काम करता है। तो दूसरा रीजन ये भी है। तो तीसरा रीजन ये भी है कि आपके प्रोजेक्ट में जो एंगुलर का CLI होता है उसको भी काम करने के लिए npm का जरूरत ज़्यादा है, क्योंकि npm ही आपको एंगुलर CLI देता है। आप देखते हैं कि npm install angular CLI, तो npm ही उसको इंस्टॉल करता है। कमांड लाइन इंटरफेस इसे बोलते हैं, जहाँ पर हम कमांड वगैरह लिखते हैं ng जनरेट कंपोनेंट, तो देखते हैं कि तुरंत कंपोनेंट क्रिएट हो जाता है, ng जनरेट सर्विस, ये सब कुछ कमांड लाइन से हम करते हैं। तो एंगुलर CLI को भी वर्क करने में npm का बहुत बड़ा रोल होता है और npm को वर्क करने में Node.js का बहुत बड़ा रोल है। तो ये सारे रीजन होते हैं Node.js की जो हमें Angular 17 में यूज करना पड़ता है। ठीक है, तो ऐसा नहीं, बहुत सारे लोग ये सोचने लगते हैं कि Node.js तो हम एपीआई वगैरह यूज करने के लिए, हम एपीआई वगैरह क्रिएट करने के लिए हम Node.js इंस्टॉल करते हैं, Node.js पर काम करते हैं, एपीआई बनाते हैं, तो एंगुलर में क्या काम है। तो ये सारे रीजन है, ये सारी चीज़ें आपको जानना होगा अगर आप इंटरव्यू देने जाते हैं या फिर किसी प्रोजेक्ट में काम करते हैं। आप देखिएगा, जब भी मैं आप लोग को इस सीरीज में कोई थर्ड पार्टी पैकेज इंस्टॉल करना सिखाऊंगा या फिर प्रोजेक्ट कर, क्रिएट करूंगा, दिखाऊंगा आपको, देखिए आप लिखा हुआ है नोट npm इंस्टॉलिंग पैकेजेज, या फिर मान लिया आपको अपने प्रोजेक्ट में बूटस्ट्रैप इंस्टॉल करना है तो आपको लिखना होगा npm इंस्टॉल बूटस्ट्रैप। तो npm ही बूटस्ट्रैप को इंस्टॉल करेगा, आपके नोड मॉड्यूल फोल्डर में उसका फोल्डर बनाएगा, उसके पैकेज और जेसन फाइल में उसका रेफरेंस ऐड करेगा। npm का ऐसा काम है। तो npm ही आपके प्रोजेक्ट में पैकेजेज को इंस्टॉल और अनइंस्टॉल करता है। तो npm का बहुत बड़ा रोल हो गया। तो npm को प्रॉपर तरीके से काम करने के लिए Node.js की जरूरत है, तो Node.js का भी जरूरत पड़ेगा आपके एप्लीकेशन में। आई होप कि आप लोग को समझ में आ गया होगा कि Node.js का क्या रोल है। फिर भी आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।